नमस्कार, the great Indian taste dot com में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम इमली की खट्टी मीठी चटनी बनाएंगे। इमली की खट्टी मीठी चटनी हर तरह की चाट जैसे dahi vada, pani puri, Papdi Chaat, आलू टिक्की और राज kachori आदि में इस्तेमाल कर सकते हैं। खट्टी मीठी imli chutney बनाने के लिए हमें इमली 100 ग्राम, गुड़ या चीनी 100 ग्राम, काला नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्च हाफ चम्मच, गरम मसाला 1 चम्मच, छुआरे 2 से 3 और इलायची पाउडर 1 चम्मच की आवश्यकता होगी। सबसे पहले इमली के पानी को भिगोकर 5 मिनट के लिए रख देंगे। 5 मिनट बाद इमली को हाथों से मसल कर बीजों और रेशों को निकाल कर इमली के पानी को तैयार कर लेंगे। इमली का पानी को गैस में रखकर चीनी और नमक डालेंगे और 3 से 4 कप पानी डालकर धीमी आंच पर उबालेंगे। थोड़ा उबाल आने के बाद इसमें लाल मिर्च पाउडर और काला नमक डालेंगे। अब गरम मसाला डालकर उबालने रख देंगे। जब ये मिश्रण थोड़ा उबल जाए तब इसमें कटे हुए छुआरे डालकर गाढ़ा होने के लिए गैस पर धीमी आंच पर छोड़ देंगे। गाढ़ा होने के बाद इलायची पाउडर डालकर गैस बंद कर लेंगे। अब हमारी खट्टी मीठी imli ki chutney तैयार है। इसे किसी भी तरह के चाट के साथ परोसें। हमारी रेसिपी का फीडबैक आप हमारे वेबसाइट या हमारे सोशल मीडिया पेजेस में दे सकते हैं। धन्यवाद।